Hi everyone, this is Neha. Welcome back to the channel. Hope you all are doing great. तो बच्चा देखो, अभी तक हम लोगों ने मैक्रो की unit one national income and related aggregates complete कर ली। लास्ट क्लास के अंदर हम लोगों ने चैप्टर नंबर फोर्थ कवर करा था हमारा कैलकुलेशन ऑफ नेशनल इनकम। अभी तक इस चैप्टर को हम लोगों ने चार पार्ट्स में कवर करा है। पार्ट वन के अंदर value added method, part two में इनकम मेथड, पार्ट थ्री में एक्सपेंडिचर मेथड और पार्ट फोर के अंदर हम लोगों ने तीनों मेथड्स के प्रिकॉशंस डिस्कस करे थे। अब आज एक क्लास और लगा रहे हैं इस चैप्टर की, लास्ट क्लास है इस यूनिट की हमारी। आज की क्लास में हम लोग तीनों मेथड्स के कुछ एडवांस्ड लेवल के क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे, मिसलेनियस क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे। करना कैसा है देखो, सिंपल सा है। अगर आपने ये चैप्टर पढ़ लिया, पूरा चैप्टर आपको आता है, क्वेश्चन पढ़ो, वीडियो पॉज करो, अपना आंसर खुद सॉल्व करो, साथ साथ में अपने आंसर्स चेक करते जाओ। मुझे कमेंट्स में बताना है आपको कि पांच में से कितने क्वेश्चंस आपने खुद करे हैं और कितने क्वेश्चंस के आंसर्स आपके करेक्ट हैं। शुरू करते हैं फटाफट से। तो देखो क्वेश्चन नंबर वन क्या कहता है हमारा। क्वेश्चन नंबर वन कहता है फ्रॉम द फॉलोइंग डेटा आपको नेशनल इनकम निकालनी है। मैंने आपको चैप्टर नंबर थ्री में बताया था नेशनल इनकम को हम किससे डिनोट करते हैं। नेशनल इनकम को हम डिनोट करते हैं एनएनपी एट एफसी से, मतलब net national product at factor cost. Income method से भी निकालना है और एक्सपेंडिचर मेथड से भी निकालना है। बहुत आराम से कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। सबसे पहले इनकम मेथड से निकालते हैं। तो देखो यहाँ पर लिख दो, सबसे पहले हम लोग क्या कर रहे हैं, नेशनल इनकम निकाल रहे हैं एनएनपी एट एफसी। कौन से मेथड से? By income method. अब देखो क्वेश्चन हमसे कुछ भी पूछ सकता है। मैंने आपको हमेशा बताया है कि हमारा फिक्स्ड है कि किसी पर्टिकुलर मेथड से हमें क्या मिलेगा। इनकम मेथड से हमें हमेशा क्या मिलता है, इनकम मेथड से हमें मिलता है एनडीपी एट एफसी, यानी कि डोमेस्टिक इनकम। तो सबसे पहले हम एनडीपी एट एफसी निकालेंगे, फिर उसे हम कन्वर्ट करेंगे एनएनपी एट एफसी के अंदर। समझ में आ गया? तो देखो एनडीपी एट एफसी निकालने का फॉर्मूला हमारा क्या था, सिंपल सा फॉर्मूला था compensation of employees. Compensation of employees question के अंदर गिवन है, कितना है वन थाउजेंड नाइन हंड्रेड। सेकंड क्या होता है, ऑपरेटिंग सरप्लस। ऑपरेटिंग सरप्लस भी इस क्वेश्चन के अंदर गिवन है, कितना है सेवन ट्वेंटी है। थर्ड हम लोग क्या लेते हैं, मिक्स्ड इनकम। मिक्स्ड इनकम देखो क्वेश्चन के अंदर गिवन है क्या, इस क्वेश्चन में हमारे पास में मिक्स्ड इनकम गिवन नहीं है। अगर कुछ भी गिवन नहीं है, सिंपल सा आपको क्या करना है, जीरो ले लेना है। तो ये हमारे पास में क्या आ जाएगा, एनडीपी एट एफसी। ये तो आसान सा क्वेश्चन हो गया। कितना आएगा, one thousand nine hundred plus seven twenty, ये हमारे पास में आ गया रुपीज two thousand six hundred twenty crore. समझ में आ गया?
अब हमें क्या चाहिए, हमें चाहिए N N P at F C यानी कि नेशनल इनकम। कन्वर्ट कर सकते हैं बहुत आराम से। क्या चाहिए, N N P at F C। हमारे पास में क्वेश्चन में गिवन क्या है, मतलब हमने क्या निकाल लिया, N D P at F C। जो कैलकुलेट करना है उसे इक्वल्स टू से पहले लिखेंगे। हमारे पास में गिवन क्या है, एनडीपी एट एफसी, जिसे आपने इक्वल्स टू के बाद में लिख दिया। करेक्शन कर ले, हमें नेशनल चाहिए, क्वेश्चन के अंदर डोमेस्टिक गिवन है, हमें सिंपल सा क्या करना है, एनएफआईए प्लस करना है, बाकी सारी चीजें एकदम सेम है। तो N N P at F C यानी कि नेशनल इनकम कितना आएगा हमारा, एनडीपी एट एफसी कितना आया 2620, इसमें प्लस कर दो एनएफआईए यानी कि net factor income from abroad. ये देखो net factor income from abroad कितना गिवन है हमारे पास में, माइनस का 20, तो प्लस करना है हमें माइनस का 20, 2620 प्लस माइनस माइनस, ये हमारे पास में कितना आ गया, N N P at F C हमारे पास में आ गया रुपीज 2600 करोड़। समझ में आ गया? यूनिट्स भी आपको लगानी है, क्वेश्चन के अंदर यूनिट गिवन है, ऊपर देख लो करोड़ गिवन है, लैख गिवन है, वो सारी आपको लगानी है। क्लियर हो गया? अब हमें सेम नेशनल इनकम कैलकुलेट करना है एक्सपेंडिचर मेथड से। पहली बात तो आप कोई भी मेथड लगाओ आंसर हमेशा आपका सेम आएगा, चाहे आप किसी भी मेथड से कैलकुलेट करो। ठीक है भाई, एक्सपेंडिचर मेथड से निकाल देते हैं। क्या लिखेंगे हम लोग, हमें निकालना है N N P at F C by expenditure method. ठीक है, अब देखो एक्सपेंडिचर मेथड से भी हमारा फिक्स एक्सपेंडिचर मेथड से हमें क्या मिलता है, हमें मिलता है जीडीपी एट एमपी यानी कि gross domestic product at market price. उसे हमें कन्वर्ट करना पड़ेगा बाद में किसके अंदर, एनएनपी एट एफसी के अंदर। अब ये जीडीपी एट एमपी हमारा कैसे आता है, याद करो, private final consumption expenditure, government final consumption expenditure, gross domestic capital formation plus X minus M यानी कि नेट एक्सपोर्ट्स। क्लियर है? निकाल देते हैं जीडीपी एट एमपी। सबसे पहले प्राइवेट फाइनल कंजम्पशन एक्सपेंडिचर, तो देखो private final consumption expenditure question में गिवन है 2000 और गवर्नमेंट फाइनल कंजम्पशन एक्सपेंडिचर है 600। आसानी से हो सकता है, तो ये हो गया हमारा 2000 plus government final consumption expenditure 600। Clear है? आसान सा क्वेश्चन है। आगे हमें चाहिए ग्रॉस डोमेस्टिक कैपिटल फॉर्मेशन। तो देखो अगर आप क्वेश्चन को ध्यान से देखोगे, डोमेस्टिक नहीं लिखा हुआ कोई फर्क नहीं पड़ता, हमारे पास में कैपिटल फॉर्मेशन गिवन है यानी कि इन्वेस्टमेंट गिवन है, लेकिन ये नेट इन्वेस्टमेंट है यानी कि ये है नेट डोमेस्टिक कैपिटल फॉर्मेशन। मैंने आपको पहले भी बताया है, अगर कभी भी नेट गिवन है, अगर इन्वेस्टमेंट आपको नेट के अंदर गिवन है, तुरंत डेप्रीशिएशन प्लस कर देना, वो किस में कन्वर्ट हो जाएगी, ग्रॉस के अंदर, हमें मिल जाएगा gross domestic capital formation. Domestic नहीं लिखा हुआ कोई फर्क नहीं पड़ता। तो कितना है, 400 है, ये कितना है हमारे पास में, 400 है।
400 में हम क्या प्लस करेंगे, तुरंत डेप्रीशिएशन प्लस करेंगे। डेप्रीशिएशन का दूसरा नाम होता है कंजम्पशन ऑफ फिक्स्ड कैपिटल। कितना है हमारे पास में 100, इसे प्लस कर दो। ये जो हमारा नेट कैपिटल फॉर्मेशन था ये किसमें कन्वर्ट हो गया, ग्रॉस कैपिटल फॉर्मेशन के अंदर। इजी है। लास्ट क्या चाहिए, लास्ट हमें चाहिए एक्स माइनस एम यानी कि नेट एक्सपोर्ट्स। नेट एक्सपोर्ट्स भी क्वेश्चन के अंदर गिवन है, कितना गिवन है, 20 गिवन है, तो ये हमारे पास में आ गया प्लस 20। इजी सा है। तो 2600 प्लस 500 और 20, 500 और 20 हमारे पास में 520, तो ये हमारे पास में हो जाएगा 3120। ये कितना आ गया हमारे पास में जीडीपी एट एमपी। हमें चाहिए क्या, हमें चाहिए नेशनल इनकम यानी कि हमें चाहिए एनएनपी एट एफसी। तो एनएनपी एट एफसी हमें चाहिए। हमारे पास में हम लोगों ने कैलकुलेट कर लिया जीडीपी एट एमपी, कन्वर्जन हम कर सकते हैं। हमें नेट चाहिए, हमारे पास में ग्रॉस गिवन है, सबसे पहले हम डेप माइनस करेंगे, डेप्रीशिएशन मतलब नेशनल चाहिए, डोमेस्टिक गिवन है, हम क्या प्लस करेंगे, हम N F I A plus करेंगे। उसके बाद में प्रोडक्ट प्रोडक्ट सेम होता है, हमें फैक्टर कॉस्ट चाहिए, क्वेश्चन में मार्केट प्राइस गिवन है, तो हम माइनस कर देंगे net indirect taxes. Easy peasy है। तो N N P at F C हमारा कितना आ जाएगा, GDP at MP 3120 minus depreciation कितना था, कंजम्पशन ऑफ फिक्स कैपिटल हमारा 100 था, 100 माइनस कर दो, plus net factor income from abroad, net factor income from abroad है हमारे पास में माइनस का 20, तो प्लस कर दो माइनस का 20, और इसमें हमें माइनस करना है net indirect taxes. Net indirect taxes अगर गिवन नहीं है तो कैसे निकालते हैं, इनडायरेक्ट टैक्सेस माइनस सब्सिडी। लेकिन क्वेश्चन को thank you बोल दो, हमारे पास में सब कुछ गिवन है, ये हमने 400 माइनस कर दिया, इजी सा है। तो 3120 मैं ऊपर कर रही हूँ, यहाँ पर ध्यान रखना, 3120 माइनस का 100 और प्लस माइनस माइनस, मतलब ये माइनस का 120 हो गया और ये 400 हो गया। 3120 में से 120 गया, कितना आया हमारे पास में 3000, उसमें से 400 चले गया, तो ये हमारे पास में आ जाएगा रुपीज 2600 करोड़। इजी है, दोनों मेथड से आंसर सेम आ रहा है 2600 करोड़। समझ में आ गया। तो इस क्वेश्चन में ऐसा कुछ नहीं था, इस क्वेश्चन में सिर्फ इतना सा था, यहाँ पर अलग नाम हमारे पास में गिवन था नेट कैपिटल फॉर्मेशन, और एक ही क्वेश्चन में हमसे दो चीजें पूछ ली कि नेशनल इनकम निकालना इनकम मेथड से भी और एक्सपेंडिचर मेथड से भी। तो याद रखना दोनों मेथड से आंसर हमेशा सेम आता है। क्लियर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आ जाए। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, फ्रॉम द फॉलोइंग डेटा आपको निकालना है estimate net value added at market price. अब भैया जी ये वैल्यू एडेड तो याद करो प्रोडक्ट मेथड के अंदर निकलता है हमारा, और प्रोडक्ट मेथड से भी हमें मिलता क्या है, हमें मिलता है gross value added at market price. तो सबसे पहले हम gross value added at market price निकालेंगे, उसे फिर हम net value added at market price में कन्वर्ट कर लेंगे। आसान सा है, चलो करके देखते हैं, उसके बाद में हम सेकंड पार्ट पढ़ेंगे। हमें क्या निकालना है, हमें निकालना है नेट वैल्यू एडेड, यही लिखा है net value added at market price, ये हमें कैलकुलेट करना है। लेकिन हमारे पास में निकलता क्या है प्रोडक्ट मेथड से, यानी कि वैल्यू एडेड मेथड से हमें मिलता है G V A at M P, और G V A at M P का फॉर्मूला क्या होता है, value of output minus intermediate consumption. आसान सा है। अब वैल्यू ऑफ आउटपुट देखो क्वेश्चन के अंदर गिवन है क्या? क्वेश्चन में कहीं पर भी हमारे पास में वैल्यू ऑफ आउटपुट गिवन नहीं है। मैंने बताया था अगर वैल्यू ऑफ आउटपुट गिवन नहीं होता है तो कैसे निकालते हैं, sales plus change in stock, आगे हमें क्या माइनस करना है, इंटरमीडिएट कंजम्पशन। सेल्स हमारे पास में गिवन है, आप देखो यहाँ पर डोमेस्टिक सेल्स गिवन है, मतलब ये सिर्फ हमारे पास में कौन सी सेल्स गिवन है, डोमेस्टिक सेल्स गिवन है जो हम इंडिया इंडिया के अंदर कर रहे हैं, मतलब हमें एक्सपोर्ट्स प्लस करना पड़ेगा। नीचे हमारे पास में एक्सपोर्ट्स भी गिवन है, कितना है, 40 है, ये टोटल सेल्स हो गई। प्लस क्या करना है, change in stock, change in stock भी गिवन है, increase in stocks, increase in stocks हमारा चेंज इन स्टॉक ही हो गया, closing stock minus opening stock कितना है, 40 है, माइनस इंटरमीडिएट कंजम्पशन मतलब हम रॉ मटेरियल परचेज कर रहे हैं। अब हो सकता है रॉ मटेरियल हम डोमेस्टिकली भी परचेज कर रहे हैं और इंपोर्ट भी कर रहे हैं, तो यहाँ पर लिखा हुआ है domestic purchase of raw material कि हमने इंडिया से ही रॉ मटेरियल परचेज करा है, हो सकता है हम लोगों ने इंपोर्ट भी करा हो, बाहर के देशों से भी खरीदा हो, तो ये लिखा है इंपोर्ट ऑफ रॉ मटेरियल कितना है, 20, इसे प्लस कर दो। समझ में आ गया? तो कितना हो गया, 360 और 40 कितना हो गया हमारे पास में, 400, तो ये हो गया 440, उसमें से माइनस कर दो 120 और 20 कितना हो गया हमारे पास में, 240, कितना आ गया हमारे पास में, 240। तो ये हमारे पास में आ गया, यहाँ पर हमारे पास में आ रहा है, ये एक बार चेक कर लेते हैं कितना था ये हमारा, 360 और 40, 360 प्लस 40 400 प्लस 40 कितना आया, 440, और इधर है 120 प्लस 20 कितना है, 140, तो ये हम लोगों ने माइनस कर दिया 440 में से, ये हमारे पास में आ गया 300, कितना आ गया हमारे पास में, 300। क्लियर है? कुछ गड़बड़ है क्या क्वेश्चन के अंदर? हाँ भाई बिल्कुल गड़बड़ है। ये 120 और 20 हमारे पास में कितना होगा, 140, तभी मैं सोचूं ये क्या गड़बड़ है। कितना आ रहा है हमारे पास में, 300 करोड़। हमें चाहिए क्या इस क्वेश्चन के अंदर, हमें इस क्वेश्चन के अंदर चाहिए net value added at market price, तो निकाल सकते हैं net value added at market price हमें निकालना है। हमारे पास में आ क्या गया क्वेश्चन के अंदर, हमारे पास में आ गया G V A at M P हमारे पास में आ गया। हमें सिर्फ इतना सा कन्वर्जन करना है कि हमें नेट चाहिए, हमारे पास में ग्रॉस गिवन है, तो आप माइनस डेप्रिसिएशन कर दो, कितना आ जाएगा 300 में से डेप्रिसिएशन कहाँ पर गिवन है, डेप्रिसिएशन हमारे पास में 15 गिवन है, तो ये हमारे पास में आ गया रुपीज 285 करोड़। कितना आ गया, रुपीज 285 करोड़। इजी सा क्वेश्चन है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन थोड़ा सा अटपटा है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, show that net value added at factor cost. एक तो आपको एक चीज निकालनी पड़ेगी, net value added at factor cost. क्या निकालना पड़ेगा, net value added at factor cost. वो आप इससे निकाल सकते हो। ये जो net value added at market price आया है, इसे एनवीए एट एफसी में हम कन्वर्ट कर सकते हैं। Is equal to sum of factor incomes. ये जो net value added at factor cost है, ये sum of factor income, factor income के इक्वल आना चाहिए। सिंपल सा है, सम ऑफ फैक्टर इनकम का मतलब होता है डोमेस्टिक इनकम। क्या होता है, अगर कुछ भी गिवन नहीं है, सम ऑफ फैक्टर इनकम का मतलब क्या होता है, डोमेस्टिक इनकम। क्या होता है, डोमेस्टिक इनकम। तो याद करो जो हमारा इनकम मेथड होता है, जो हमारा इनकम मेथड होता है उससे हमें क्या मिलती है, डोमेस्टिक इनकम ही मिलती है, जिसे हम एनडीपी एट एफसी से डिनोट करते हैं। समझ में आ गया, NDP at FC by income method. एक बार मैं दोबारा बता देती हूँ क्वेश्चन क्या कह रहा है हमें, show that net value added at factor cost, ये हम बाद में निकालेंगे, ये किसके इक्वल आना चाहिए, sum of factor incomes. Sum of factor incomes का मतलब होता है सारी की सारी फैक्टर इनकम को प्लस कर दो, मतलब हमें क्या निकालना है, डोमेस्टिक इनकम। और डोमेस्टिक इनकम हम कौन से मेथड से निकाल सकते हैं, हमारे इनकम मेथड से, क्योंकि इनकम मेथड से हमें एनडीपी एट एफसी मिलता है जिसे हम डोमेस्टिक इनकम बोलते हैं। कैसे निकलता है, सिंपल सा फॉर्मूला है, compensation of employees plus operating surplus plus mixed income, तीन ही चीजों को हमें प्लस करना है। तो ये हमारे पास में आ जाएगा एनडीपी एट एफसी कितना, compensation of employees. Compensation of employees question के अंदर गिवन है क्या, गिवन नहीं है। तो कॉम्पनसेशन ऑफ एम्प्लॉइज के अंदर की चीजें गिवन है, सैलरीज एंड वेजेस कितना गिवन है, सैलरीज एंड वेजेस कितना है, 120। अब देखो बाकी की चीजें भी गिवन है क्या, सैलरी एंड वेजेस गिवन है, interest payment, dividend, undistributed profits, rent हो गया हमारे पास में। बाकी चीजें गिवन नहीं है कि वो employers contribution to social security benefits वगैरह कुछ भी हमारे पास में गिवन नहीं है, एक ही गिवन है, सिंपल एक ले लिया। सेकंड हमारे पास में क्या आएगा, कॉम्पनसेशन ऑफ एम्प्लॉइज पूरा हो गया, ऑपरेटिंग सरप्लस कैसे निकलता है, रेंट, रॉयल्टी, इंटरेस्ट और प्रॉफिट, चार चीजों को प्लस करके। तो देखो रेंट हमारे पास में गिवन है कितना है, 15 है, ठीक है भाई। आगे हमारे पास में रॉयल्टी इस क्वेश्चन के अंदर गिवन नहीं है, इंटरेस्ट हमारे पास में गिवन है कितना है, 90 है, इंटरेस्ट 90 है। थर्ड होता है प्रॉफिट, और अगर प्रॉफिट हमारे पास में गिवन नहीं हो तो प्रॉफिट के अंदर की चीजें गिवन होनी चाहिए, तो प्रॉफिट्स गिवन नहीं है लेकिन हमारे पास में डिविडेंड गिवन है, हमारे पास में अनडिस्ट्रीब्यूटेड प्रॉफिट्स यानी कि रिटेन्ड अर्निंग्स गिवन है। तो डिविडेंड 30 है और अनडिस्ट्रीब्यूटेड प्रॉफिट्स कितना है, 20 है, 30 प्लस 20। तीसरी चीज क्या होती है, कॉर्पोरेट प्रॉफिट टैक्स। देखते हैं क्वेश्चन के अंदर गिवन है क्या, सैलरीज वेजेस का काम हो गया, इंटरेस्ट हो गया, डिविडेंड हो गया, अनडिस्ट्रीब्यूटेड प्रॉफिट हो गया, रेंट हो गया, ये भी हो गया। इनडायरेक्ट टैक्सेस कभी भी हमारा कॉर्पोरेट प्रॉफिट टैक्स नहीं होता, वो एक तरह का डायरेक्ट टैक्स है, वो इनडायरेक्ट टैक्स नहीं है, याद रखना। कॉर्पोरेट टैक्स हमारा डायरेक्ट टैक्स होता है, तो कॉर्पोरेट टैक्स क्वेश्चन के अंदर गिवन नहीं है, कोई बात नहीं, जीरो ले लेना। और लास्ट हमारे पास में क्या आएगा, mixed income. Mixed income question के अंदर गिवन है क्या, मिक्स्ड इनकम भी क्वेश्चन के अंदर गिवन नहीं है, इसे भी हम कितना ले लेंगे, जीरो ले लेंगे। तो ये हो गया 120 प्लस ये हमारे पास में आ जाएगा 9, 10, 11, 12, 13, 14, तो 140, ये हमारे पास में आ रहा है 155, कितना आ रहा है 155, तो 5, 5 और 2 7, 275 हमारे पास में कितना आ रहा है N D P at F C, यानी कि ये हमारे पास में आ गया सम ऑफ फैक्टर इनकम। समझ में आ गया। अब हमें देखना है जो N V A at F C है वो भी किसके इक्वल आना चाहिए, डोमेस्टिक इनकम के इक्वल आना चाहिए। तो N V A at F C हम लोग निकाल देते हैं, N V A at F C कैसे निकाल सकते हैं N V at F C? हमारे पास में नीचे देखो N V at M P आया था, कितना आया था? N V A at M P आया था। इसे कन्वर्ट कर लेते हैं, N V A N V A same है, हमें फैक्टर कॉस्ट चाहिए, हमारे पास में मार्केट प्राइस गिवन है, सिंपल सा है, नेट इनडायरेक्ट टैक्सेस को माइनस कर दो। तो N V A at M P कितना आया था हमारे पास में? 285, ये लिख लो 285 माइनस कर दो net indirect taxes, net indirect taxes तो हमारे पास में सिर्फ इनडायरेक्ट टैक्सेस गिवन है 10 और सब्सिडीज गिवन नहीं है, तो indirect taxes minus subsidy, net indirect taxes भी कितना आएगा हमारे पास में? 10 ही आएगा। ये हमारे पास में आ गया 275, दोनों सेम आ गए। तो ये देखो हमारा जो N V A at F C है वो किसके इक्वल आ गया हमारा, वो हमारा आ गया सम ऑफ फैक्टर इनकम, और दोनों ही कितने आ रहे हैं, दोनों ही हमारे आ रहे हैं 275 करोड़। इजी सा क्वेश्चन है, दोनों चीजें निकालकर हम लोगों ने प्रूव कर दिया कि दोनों चीजें क्या आ रही है, सेम आ रही है। आ जाए नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, हमें निकालना है gross national product at market price. इस क्वेश्चन में एक ही चीज पूछी है, G N P at M P हमें फाइंड आउट करना है। अब देखो G N P at M P हमें फाइंड आउट करना है, क्वेश्चन में कॉम्पनसेशन ऑफ एम्प्लॉइज गिवन है, ठीक है, रेंट प्रॉफिट वगैरह गिवन है, मतलब इनकम मेथड लग रहा है यहाँ पर। इनकम मेथड से हमें क्या मिलता है, हमें N D P at F C मिलता है, उसे निकालते हैं, बाद में हम कन्वर्ट कर लेंगे G N P at M P के अंदर। तो लिखो N D P at F C by income method. हम यहाँ पर इनकम मेथड लगा के क्या निकाल देंगे, एनडीपी एट एफसी, उसे हम कन्वर्ट करते रहेंगे। तो निकालते हैं भाई एनडीपी एट एफसी। हमारा फॉर्मूला क्या था, compensation of employees directly question के अंदर गिवन है, कोई टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। सेकंड क्या होता है, ऑपरेटिंग सरप्लस। ऑपरेटिंग सरप्लस के लिए हमारे पास में रेंट गिवन है, प्रॉफिट भी गिवन है। अगर प्रॉफिट गिवन है तो अनडिस्ट्रीब्यूटेड प्रॉफिट्स को हम कंसिडर नहीं करते क्योंकि पापा गिवन है। तो रेंट 800 गिवन है, प्लस प्रॉफिट्स हमारे पास में 1500 गिवन है, रॉयल्टी और इंटरेस्ट भी देख लेते हैं, इंटरेस्ट हमारे पास में 50 गिवन है और रॉयल्टी इस क्वेश्चन में हमारे पास में गिवन नहीं है, मोस्टली क्वेश्चंस में रॉयल्टी गिवन होता भी नहीं है। थर्ड हमारे पास में क्या आएगा, mixed income of self employed कितना है, 1800। अभी तक तो आसान सा है क्वेश्चन। तो 4000 प्लस ये कितना हो जाएगा हमारे पास में 2300, 2350 कितना हो जाएगा, 2350 प्लस 1800, इन्हें टोटल करते हैं कितना आ रहा है हमारे पास में, तो 4000 प्लस 2350 प्लस 1800, ये हमारे पास में आ रहा है 8150। कितना आ गया, 8150। हमें चाहिए क्या इस क्वेश्चन में, हमें चाहिए gross national product at market price. हम लोगों ने निकाला है एनडीपी एट एफसी। क्या चाहिए, gross national product at market price. तो यहाँ पर लिख दो gross national product at market price हमें चाहिए। हमारे पास में गिवन है एनडीपी एट एफसी। अब हम कन्वर्शन कर लेते हैं, ग्रॉस चाहिए, नेट गिवन है, सबसे पहले हम क्या करेंगे, प्लस डेप्रिशिएशन। नेशनल चाहिए, डोमेस्टिक गिवन है, क्या प्लस करेंगे, एन एफ I A. आसान सा है, प्रोडक्ट प्रोडक्ट सेम है, मार्केट प्राइस चाहिए, फैक्टर कॉस्ट गिवन है, क्या प्लस कर देंगे, नेट इनडायरेक्ट टैक्सेस। तो एनडीपी एट एफसी कितना आया हमारे पास में, 8150, कितना आया 8150। प्लस करना है डेप्रीशिएशन। तो देखो क्वेश्चन में डेप्रीशिएशन गिवन है क्या, इस क्वेश्चन में हमारे पास में कहीं पर भी डेप्रीशिएशन गिवन नहीं है। अब डेप्रीशिएशन में हमें थोड़ा सा दिमाग लगाना है। अगर आपको पता है कैसे निकल तक, कैसे निकल सकता है डेप्रीशिएशन, video पॉज करो, मुझे कमेंट्स में बताओ कि डेप्रीशिएशन कैसे निकाला और कितना आ रहा है। खुद का दिमाग लगाओ, थोड़ा सा सोचो, तुम्हें आता है, ठीक है। देखो नेट डोमेस्टिक कैपिटल फॉर्मेशन हमारे पास में गिवन है, gross domestic fixed capital formation हमारे पास में गिवन है, gross domestic fixed capital formation given है। अगर एक फिक्स्ड के अंदर मैं चेंज इन स्टॉक प्लस कर देती हूँ तो मैंने सिखाया था फिक्स्ड वर्ड हट जाएगा, हमें क्या मिल जाएगा, ग्रॉस डोमेस्टिक कैपिटल फॉर्मेशन, हमें टोटल इन्वेस्टमेंट मिल जाएगी। समझ में आया? Gross domestic fixed capital formation given है, उसमें अगर मैं चेंज इन स्टॉक प्लस कर दूंगी, इस 1000 में अगर मैं चेंज इन स्टॉक ये माइनस का 80 प्लस कर दूंगी, कितना आएगा मेरे पास में, 920 आएगा। तो ये हो गई हमारे पास में gross domestic capital formation, total capital formation, total investment. हमारे पास में नेट डोमेस्टिक कैपिटल फॉर्मेशन भी गिवन है, फिक्स्ड वर्ड हट गया, domestic domestic capital capital formation formation सब सेम है, बस ये ग्रॉस है, ये यहाँ पर नेट में गिवन है। अगर मैं ग्रॉस डोमेस्टिक कैपिटल फॉर्मेशन में से नेट डोमेस्टिक कैपिटल फॉर्मेशन कितना गिवन है 900 माइनस कर दूंगी तो मुझे 20 मिलेगा। ये 20 क्या है, डेप्रीशिएशन। कभी भी आपको दो सेम चीजें गिवन है क्वेश्चन के अंदर, एक बार ग्रॉस में गिवन है, एक बार नेट में गिवन है, तो ग्रॉस वाले में से नेट वाले को माइनस कर दो, जो बचा हुआ है वो क्या होता है, डेप्रीशिएशन। तो डेप्रीशिएशन कितना आ गया इस क्वेश्चन में हमारे पास में 20। थोड़ा सा यहीं पर दिमाग लगाना था इस क्वेश्चन के अंदर। आगे क्या है, NFIA, net factor income from abroad कितना है हमारे पास में, 60 हम लोगों ने प्लस कर दिया। अब देखो इस क्वेश्चन के अंदर net current transfers from rest of the world भी गिवन है। ऐसी आलतू फालतू चीजों को सिंपली हम लोग क्या करते हैं, इग्नोर करते हैं। लास्ट हमारे पास में चाहिए नेट इनडायरेक्ट टैक्सेस, तो नेट इनडायरेक्ट टैक्सेस डायरेक्टली हमारे पास में गिवन है, कितना है 900 कर देते हैं, कितना आ रहा है हमारे पास में 8150, और ये हमारे पास में हो गया 80, दोनों को प्लस करा तो प्लस 980, कितना आ रहा है हमारे पास में 8150 प्लस 980, ये हमारे पास में आ गया G N P at M P हमारे पास में आ रहा है 9130। यूनिट क्या है हमारे पास में करोड़, तो रुपीज 9130 करोड़। इजी सा क्वेश्चन है, समझ में आ गया। आ जाए नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो इस क्वेश्चन में सिर्फ यही दिमाग लगाना था, gross domestic fixed capital formation में चेंज इन स्टॉक प्लस करो, ग्रॉस डोमेस्टिक कैपिटल फॉर्मेशन मिल जाएगा, उसमें से net domestic capital formation minus कर दो, हमें क्या मिल जाएगा, डेप्रीशिएशन। अब नेक्स्ट क्वेश्चन, ये थोड़ा सा छोटा छोटा सा है, स्क्रीन पर आ रहा नहीं था तो एक बार प्लीज थोड़ा सा हाई रेशो पर चेक कर लेना। Net national product at market price हमें कैलकुलेट करना है एक्सपेंडिचर मेथड से भी और इनकम मेथड से भी। चलो भाई निकालते हैं। देखो एक्सपेंडिचर मेथड से हमें क्या मिलता है, जीडीपी एट एमपी। तो सबसे पहले लिख देते हैं हमें क्या निकालना है, एनएनपी एट एमपी निकालना है, ठीक है। वो भी कौन से मेथड से निकालना है हमें, एक्सपेंडिचर मेथड से। चलो भाई निकाल सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। एक्सपेंडिचर मेथड से हमें मिलता क्या है? एक्सपेंडिचर मेथड से हमें मिलता है जीडीपी एट एमपी। तो सबसे पहले जीडीपी एट एमपी निकालते हैं, उसके बाद में हम कन्वर्जन करते रहेंगे। Private final consumption expenditure, government final consumption expenditure, gross domestic capital formation plus net exports, यही फॉर्मूला था हमारे पास में। चलो भाई जीडीपी एट एमपी निकालते हैं। प्राइवेट फाइनल कंजम्पशन एक्सपेंडिचर, तो देखो प्राइवेट फाइनल कंजम्पशन एक्सपेंडिचर तो हमारे पास में गिवन नहीं है, लेकिन पर्सनल कंजम्पशन एक्सपेंडिचर गिवन है, यानी कि हमारा खर्चा गिवन है हाउस होल्ड सेक्टर का, तो ये ले लो, ये सी हो गया हमारा। प्राइवेट फाइनल कंजम्पशन एक्सपेंडिचर की जगह पर पर्सनल कंजम्पशन एक्सपेंडिचर गिवन है, वो हम लोगों ने लिख दिया। सेकंड हमारे पास में गवर्नमेंट फाइनल कंजम्पशन एक्सपेंडिचर आता है, तो इस क्वेश्चन में गवर्नमेंट फाइनल कंजम्पशन एक्सपेंडिचर भी हमारे पास में गिवन नहीं है। यहाँ पर लिखा है gross public expenditure. Gross public expenditure का मतलब होता है सरकार का खर्चा है और कुछ नहीं लिखा हुआ, तो मतलब ये सरकार का कंजम्पशन एक्सपेंडिचर भी है, सरकार का इन्वेस्टमेंट एक्सपेंडिचर है, सरकार का पूरा खर्चा है। अब देखो इन्वेस्टमेंट एक्सपेंडिचर के अंदर मैंने बताया था इसे हम क्या बोलते हैं, ग्रॉस डोमेस्टिक कैपिटल फॉर्मेशन। इस क्वेश्चन के अंदर ग्रॉस डोमेस्टिक कैपिटल फॉर्मेशन भी कहीं पर भी गिवन नहीं है। ये ग्रॉस कैपिटल फॉर्मेशन में से नेट कैपिटल फॉर्मेशन माइनस करके दे रखा है, कैपिटल फॉर्मेशन कैपिटल फॉर्मेशन, ये ग्रॉस लिखा है, ये नेट लिखा है, ग्रॉस में से नेट गया, मतलब ये डेप्रिशिएशन है हमारे पास में, ठीक है ना, कंफ्यूज मत होना, ये डेप्रिशिएशन है। हमारे पास में कहीं पर भी gross domestic capital formation given नहीं है। तो मैंने बताया था gross domestic fixed capital formation और चेंज इन स्टॉक को प्लस कर दिया करो, लेकिन हमारे पास में gross domestic fixed capital formation भी गिवन नहीं है। ये भी मैंने बताया था अगर फिक्स्ड कैपिटल फॉर्मेशन भी गिवन नहीं है तो बिजनेस की फिक्स्ड कैपिटल फॉर्मेशन ले लो, रेजिडेंशियल कंस्ट्रक्शन वाला काम ले लो जो हम लोग खर्चा कर रहे हैं, घर वगैरह बनवा रहे हैं, और सरकार का खर्चा ले लो, आपको टोटल इन्वेस्टमेंट मिल जाएगी। तो देखो इन्वेस्टमेंट के अंदर gross business fixed capital formation, business की fixed capital formation, gross residential construction, हम लोगों ने जो घर वगैरह बनाए वो प्लस कर दिया, और ग्रॉस पब्लिक एक्सपेंडिचर मतलब सरकार का टोटल खर्चा गिवन है, इसमें सरकार की इन्वेस्टमेंट भी आ गई और सरकार का ये जी वाला भी आ गया, गवर्नमेंट फाइनल कंजम्पशन एक्सपेंडिचर, तो दोनों एक साथ आ गए, हमें अलग से ये जी लेने की जरूरत नहीं है, हमारे पास में गिवन भी नहीं है। प्लस हमें क्या करना पड़ेगा, हमें इन्वेंट्री इन्वेस्टमेंट यानी कि चेंज इन स्टॉक को प्लस करना पड़ेगा, क्योंकि सिर्फ फिक्स्ड इन्वेस्टमेंट हम लोगों ने लिए बिजनेस की, सरकार की और हाउस होल्ड सेक्टर की, तो हमें इन्वेंट्री इन्वेस्टमेंट भी प्लस करनी पड़ेगी, तब जाके हमें टोटल इन्वेस्टमेंट मिलेगी, gross domestic capital formation. Last हमें लेना है नेट एक्सपोर्ट्स। नेट एक्सपोर्ट्स कितना है हमारे पास में, एक्सपोर्ट्स माइनस इंपोर्ट्स। देखो नेट एक्सपोर्ट्स हमारे पास में गिवन है क्या, net exports, excess of exports over imports, मतलब नेट एक्सपोर्ट्स कितना है हमारे पास में 40। अगर ये उल्टा लिखा हुआ होता excess of imports over exports तो हम साइन चेंज कर देते, मतलब वो इंपोर्ट्स माइनस एक्सपोर्ट्स होता। एक बार दोबारा बता दूं, सी की जगह पर हमारे पास में पर्सनल कंजम्पशन एक्सपेंडिचर गिवन है वो ले लिया, जी हमारे पास में गिवन नहीं है लेकिन हमारे पास में ग्रॉस पब्लिक एक्सपेंडिचर गिवन है, मतलब सरकार का इन्वेस्टमेंट वाला खर्चा भी आ गया और प्राइवेट जो गवर्नमेंट फाइनल कंजम्पशन एक्सपेंडिचर होता है वो भी आ गया। अब आई गिवन नहीं था तो हम लोगों ने तीनों सेक्टर्स की फिक्स्ड इन्वेस्टमेंट ले ली और इन्वेंट्री इन्वेस्टमेंट को प्लस कर दिया तो हमें आई मिल गया और लास्ट में हम लोगों ने ले लिया नेट एक्सपोर्ट। समझ में आ गया? तो जी डीपी एट एमपी कितना हो जाएगा हमारे पास में 1400, 1400 में इन्हें प्लस करो, ये हो गया दोनों हमारा 240, 240 के साथ में हम लोगों ने ले लिया 480, तो ये हमारा आ गया 720 और साथ में हमें लेना है 40, 40 कितना हो गया हमारे पास में 80, तो 1400 प्लस 720 प्लस 80, ये हमारे पास में आ रहा है जीडीपी एट एमपी कितना आ रहा है रुपीस 2200। ऊपर यूनिट इस बार लैक्स गिवन है, यूनिट का ध्यान रखना, हमेशा करोड़ नहीं होगा। ठीक बात है, हमें क्या मिला जीडीपी एट एमपी, हमें चाहिए एनएनपी एट एमपी क्वेश्चन के अंदर net national product at market price convert कर सकते हैं। एनएनपी एट एमपी हमें चाहिए, हमें मिला क्या है, हमें मिला है जीडीपी एट एमपी। कन्वर्शन कर लें, हमें नेट चाहिए, हमारे पास में ग्रॉस गिवन है, सबसे पहले डेप्रीशिएशन माइनस करो। हमें नेशनल चाहिए, डोमेस्टिक गिवन है, सबसे पहले N F I A plus करो। और हमें मार्केट प्राइस चाहिए, मार्केट प्राइस ही गिवन है, कुछ नहीं करना। तो जीडीपी एट एमपी कितना है हमारे पास में 2200, easy peasy. Minus depreciation, depreciation मैंने बताया ग्रॉस कैपिटल फॉर्मेशन में से नेट कैपिटल फॉर्मेशन गया, वो डेप्रीशिएशन ही है। कितना गिवन है, जीरो गिवन है। प्लस एन एफ आई ए, तो एन एफ आई ए कितना है हमारे पास में, net factor income from abroad की जगह पर हमारे पास में टू अब्रॉड गिवन है। ऐसा कभी भी हो तो साइन बदल देना, ये प्लस का ट्वेंटी किसका हो गया, माइनस का ट्वेंटी, तो प्लस कर दो, माइनस का ट्वेंटी मतलब माइनस ही हो रहा है। तो 2200 में से हम लोगों ने ट्वेंटी माइनस कर दिया, ये हमारे पास में कितना आ रहा है, 2200 में से हम लोगों ने ट्वेंटी माइनस कर दिया, ये हमारे पास में आ गया रुपीस 2180 लैक्स। कितना आ गया, रुपीस 2180 लैक्स। समझ में आ गया ये क्वेश्चन। अब देखो इसका सेकंड पार्ट हमें क्या कहता है, इनकम मेथड से भी हमें सेम चीज निकालनी है, निकाल सकते हैं, यहाँ पर कर देते हैं। सेकंड क्या है, हमें निकालना है, क्या फाइंड आउट करना है, N N P at M P निकालना है। वो कौन से मेथड से, बाय इनकम मेथड। लेकिन इनकम मेथड से हमें क्या मिलता है, इनकम मेथड से हमें मिलता है एनडीपी एट एफसी, यानी कि डोमेस्टिक इनकम। फॉर्मूला क्या है, कॉम्पनसेशन ऑफ एम्प्लॉइज। देखो कॉम्पनसेशन ऑफ एम्प्लॉइज क्वेश्चन के अंदर गिवन है क्या, कॉम्पनसेशन ऑफ एम्प्लॉइज तो क्वेश्चन में गिवन नहीं है, लेकिन वेजेस एंड सैलरीज गिवन है। कितना है, 1400। अभी देखते हैं बाकी चीजें भी गिवन है क्या, वेजेस एंड सैलरीज, उसके अलावा बहुत सारी चीजें होती है। Employers contribution to social security, employer का कॉन्ट्रीब्यूशन है 200, इसे भी हम लोग लेंगे। और भी कुछ है क्या, चेक कर लो। इसके अलावा लिखा है contribution to provident fund by employees, employee के कंट्रीब्यूशन को हमेशा इग्नोर करते हैं क्योंकि वो उसकी सैलरी का ही एक पार्ट है। तो ये हो गया, ये हो गया, ये इग्नोर हो गया, ये तीनों चीजें नहीं आएंगी। रेंट हमारा ऑपरेटिंग सरप्लस में आएगा, इन्वेंट्री इन्वेस्टमेंट नहीं आएगा। इसके अलावा कॉम्पनसेशन ऑफ एम्प्लॉइज से रिलेटेड कुछ भी हमारे पास में गिवन नहीं है। तो दो ही चीजें गिवन थी, दोनों को प्लस कर दिया। सेकंड क्या होता है, ऑपरेटिंग सरप्लस।
ऑपरेटिंग सरप्लस के लिए हम क्या लेते हैं, रेंट लेते हैं। रेंट कितना है हमारे पास में, 100 है, तो ये रेंट हो गया। सेकंड होगा रॉयल्टी, इंटरेस्ट और प्रॉफिट। तो रॉयल्टी कितना गिवन है हमारे पास में, रॉयल्टी गिवन नहीं है। इंटरेस्ट गिवन है क्या, इंटरेस्ट हमारे पास में गिवन है, कितना है, 80 है, ये 80 हम लोगों ने प्लस कर दिया। प्लस थर्ड आता है प्रॉफिट, तो प्रॉफिट हमारे पास में गिवन नहीं है, लेकिन प्रॉफिट से रिलेटेड तीन चीजें गिवन है। कॉर्पोरेट सेविंग्स यानी कि undistributed profits, retained earnings given है, और कॉर्पोरेट प्रॉफिट टैक्स और डिविडेंड दोनों साथ में गिवन है। तो 120 और 80 तीनों चीजें हमारे पास में गिवन है, तो 120 प्लस 80 ये हो गया प्रॉफिट्स हमारा पूरा ऑपरेटिंग सरप्लस डन। थर्ड हमारे पास में क्या आता है, याद करो mixed income. Mixed income of self employed कितना है हमारे पास में, 200। तो N D P at F C कितना आ जाएगा, 1400 और 200, 1600 हमारे पास में, प्लस ये 120 और 80 कितना हो गया हमारे पास में, 200, ये हो गया 300, 380 प्लस 200 कितना आ रहा है हमारे पास में, 1600 प्लस 380 प्लस 200, ये हमारे पास में आ रहा है 2180। कितना आ रहा है, रुपीज 2180 लैक्स। हमें चाहिए क्या, हमें चाहिए N N P at M P. तो देखो N N P at M P चाहिए हमारे पास में आया क्या है, हमारे पास में आया है N D P at F C. Conversion कर सकते हैं सिंपल, हमें नेशनल चाहिए, हमारे पास में डोमेस्टिक गिवन है, क्या प्लस करेंगे, एन एफ आई ए। हमें मार्केट प्राइस चाहिए, हमारे पास में फैक्टर कॉस्ट गिवन है, क्या प्लस करेंगे, नेट इनडायरेक्ट टैक्सेस। तो 2180 plus net factor income from abroad, from की जगह पर 2 था, मैंने बताया था माइनस कर देना, तो प्लस होगा माइनस का 20 प्लस नेट इनडायरेक्ट टैक्सेस कैसे निकलता है, indirect taxes minus subsidy, indirect taxes है 40, इसमें से ये सब्सिडी चले गया 20, कितना आएगा हमारे पास में, नेट इनडायरेक्ट टैक्सेस आ गया 20, तो ये प्लस कर दिया हम लोगों ने 20, तो 2180 प्लस माइनस माइनस प्लस का 20 माइनस का 20 और प्लस का 20 कैंसिल हो गया, तो ये हमारे पास में सेम ही आएगा 2180 लैक्स। इससे हमें क्या पता चला कि दोनों मेथड से हमारा आंसर क्या आ रहा है, 2180 लैक्स, दोनों मेथड से सेम आ रहा है। समझ में आ गया ये क्वेश्चन अच्छे से। लास्ट क्वेश्चन क्या कहता है हमारा, हमें मिसिंग वैल्यू निकालनी है प्राइवेट फाइनल कंजम्पशन एक्सपेंडिचर और ऑपरेटिंग सरप्लस। देखो प्राइवेट फाइनल कंजम्पशन एक्सपेंडिचर, पहली बात तो ये हमें कहाँ देखने को मिलता है, इसका मतलब है सी, ये कहाँ हमें कहाँ मिलता है, एक्सपेंडिचर मेथड में। तो सबसे पहली बात तो एक्सपेंडिचर मेथड से हमें क्या मिलता है, जीडीपी एट एमपी। अब इस क्वेश्चन में नेशनल इनकम गिवन है, यानी कि N N P at F C given है। सबसे पहले इस N N P at F C को जीडीपी एट एमपी में कन्वर्ट कर दो, क्योंकि जीडीपी एट एमपी कौन से मेथड से मिलता है हमें? एक्सपेंडिचर मेथड से, और एक्सपेंडिचर मेथड में ही हमें क्या मिलता है? Private final consumption expenditure. तो सबसे पहले हम जीडीपी एट एमपी निकालते हैं एक्सपेंडिचर मेथड के लिए, ताकि हमारा सी निकल सके। कैसे निकालेंगे? नेशनल इनकम यानी कि एनएनपी एट एफसी गिवन है, उसे कन्वर्ट कर दो। ग्रॉस चाहिए, नेट गिवन है, क्या प्लस करेंगे? डेप्रिसिएशन प्लस करेंगे। डोमेस्टिक चाहिए, नेशनल गिवन है, क्या माइनस करेंगे? N F I A minus करेंगे। प्रोडक्ट प्रोडक्ट सेम है। मार्केट प्राइस चाहिए, फैक्टर कॉस्ट गिवन है, क्या प्लस करेंगे? नेट इनडायरेक्ट टैक्सेस। समझ में आ गया यहाँ तक अच्छे से? N N P at F C कितना है हमारे पास में? फिफ्टी थाउजेंड है, ठीक है। प्लस कर दो डेप्रीशिएशन, डेप्रीशिएशन क्वेश्चन के अंदर गिवन है, कंजम्पशन ऑफ फिक्स कैपिटल कितना है? सात सौ है। Minus N F I A net factor income from abroad कितना है? फाइव हंड्रेड है। Plus net indirect taxes, net indirect taxes हमारे पास में गिवन है कितना है? वन थाउजेंड है। इजी सा है। तो fifty thousand plus seven hundred minus का फाइव हंड्रेड, तो ये हो गया fifty thousand two hundred, fifty thousand two hundred, ठीक है। फिफ्टी थाउजेंड टू हंड्रेड में हम लोगों ने प्लस कर दिया वन थाउजेंड, तो ये हमारे पास में आ जाएगा G D P at M P कितना आ गया? Fifty one thousand two hundred. आसान है, समझ में आ गया। अब देखो एक्सपेंडिचर मेथड से हमें जीडीपी एट एमपी मिलता है, जो हम लोगों ने कैलकुलेट कर लिया। इसी का फॉर्मूला लगा के हम लोग ये प्राइवेट फाइनल कंजम्पशन एक्सपेंडिचर निकाल सकते हैं। G D P at MP क्या फॉर्मूला है? Private final consumption expenditure, government final consumption expenditure, gross domestic capital formation और नेट एक्सपोर्ट्स। कितना आया जीडीपी एट एमपी हमारा? Fifty one thousand two hundred, fifty one thousand two hundred is equal to C, private final consumption expenditure हम निकाल रहे हैं, plus government final consumption expenditure हमारे पास में गिवन है ट्वेल्व थाउजेंड फाइव हंड्रेड। कितना है? Twelve thousand five hundred. Gross domestic capital formation, gross domestic capital formation भी डायरेक्टली गिवन है, कितना है? सत्रह हजार। Plus net exports, net exports हमारे पास में गिवन है क्या? नेट एक्सपोर्ट्स है टू थाउजेंड, ये भी प्लस कर दिया, तो कितना आ रहा है? Fifty one thousand two hundred is equal to C. इन तीनों को प्लस कर दो, कितना आ रहा है? सेवनटीन और टू तो कितना हो गया था? नाइनटीन थाउजेंड, उसमें हम लोगों ने प्लस कर दिया ट्वेल्व थाउजेंड फाइव हंड्रेड, तो ये आ रहा है थर्टी वन थाउजेंड फाइव हंड्रेड। तो प्राइवेट फाइनल कंजम्पशन एक्सपेंडिचर कितना होगा? Fifty one thousand two hundred minus thirty one thousand five hundred, कितना आ रहा है? कैलकुलेट करके देखते हैं। ये हमारे पास में आ रहा है नाइनटीन थाउजेंड सेवन हंड्रेड। कितना आ गया? Rupees nineteen thousand seven hundred crore. समझ में आ गया कैसे करा ये क्वेश्चन? इस क्वेश्चन के अंदर नेशनल इनकम गिवन था, हमसे प्राइवेट फाइनल कंजम्पशन एक्सपेंडिचर यानी कि सी पूछा था, तो नेशनल इनकम को हम लोगों ने जीडीपी एट एमपी में कन्वर्ट कर दिया क्योंकि एक्सपेंडिचर मेथड से वही मिलता है और उसी का फॉर्मूला लगा दिया। अब अगले क्वेश्चन में हमसे क्वेश्चन पूछता है ऑपरेटिंग सरप्लस निकाल दो, ये भी आराम से निकाल सकते हैं। ऑपरेटिंग सरप्लस हमें कौन से मेथड में मिलता है? हमें मिलता है इनकम मेथड में, और इनकम मेथड से हमें क्या मिलता है? एनडीपी एट एफसी यानी कि डोमेस्टिक इनकम।
National income given है, सबसे पहले इसे डोमेस्टिक इनकम में कन्वर्ट कर दो, कर सकते हैं आसानी से। तो क्या करेंगे हम, हम डोमेस्टिक इनकम निकालेंगे एनडीपी एट एफसी जो इनकम मेथड से हमें मिलता है, और national income NNP at FC हमारे पास में गिवन है। इतना सा कन्वर्जन है कि हमें क्या चाहिए, अरे तो मैंने उल्टा पुल्टा सा लिख दिया। हमें क्या चाहिए, हमें चाहिए एनडीपी एट एफसी। क्या चाहिए, एनडीपी एट एफसी। हमें डोमेस्टिक चाहिए, हमारे पास में नेशनल गिवन है, सिंपल सा है, एनएफआईए को माइनस कर दो, आसान सा है। तो एनएनपी एट एफसी कितना गिवन है हमारे पास में, पचास हजार। पचास हजार में से net factor income from abroad पाँच सौ को हमें माइनस करना है, तो पचास हजार माइनस फाइव हंड्रेड, ये हमारे पास में आ गया forty nine thousand five hundred. अब हमें इसी का फॉर्मूला लगाना है। हमारे पास में N D P at F C आ गया, फॉर्मूला क्या है, compensation of employees. Compensation of employees question में गिवन है क्या, कॉम्पनसेशन ऑफ एम्प्लॉइज क्वेश्चन में गिवन नहीं है, लेकिन वेजेस एंड सैलरीज गिवन है, कितना है, ट्वेंटी थाउजेंड। अब देख लो वेजेस एंड सैलरीज के साथ वाली चीजें गिवन है क्या, वेजेस एंड सैलरीज के साथ वाला ये नहीं आएगा, ठीक है। प्रॉफिट्स यहाँ पर इसका कोई रोल नहीं है, ऑपरेटिंग सरप्लस हम निकाल ही रहे हैं, ठीक है। वेजेस एंड सैलरीज ही हमारे पास में गिवन है, इसके अलावा हमारे पास में कुछ गिवन नहीं है। हमें क्या निकालना है, ऑपरेटिंग सरप्लस, वो एज इट इज लिख दो। प्लस थर्ड होता है हमारे पास में mixed income of self employed, कितना है, तेरह हजार, तो ये हो गया हमारे पास में thirteen thousand. Forty nine thousand five hundred is equal to twenty और थर्टीन कितना हो गया हमारे पास में, thirty three thousand plus operating surplus. तो ऑपरेटिंग सरप्लस कितना आ जाएगा, forty nine thousand five hundred minus thirty three thousand, कितना आ रहा है हमारे पास में, forty nine thousand five hundred minus thirty three thousand, ये हमारे पास में आ रहा है सिक्सटीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड करोड़। कितना आ गया, rupees sixteen thousand five hundred crore. समझ में आ गया क्वेश्चन अच्छे से? तो ये पांच एडवांस्ड और मिसलेनियस क्वेश्चंस हम लोगों ने आज की क्लास में डिस्कस करे, और इसी के साथ में हमारी यूनिट वन यानी कि national income and related aggregates पूरी तरह से समाप्त होती है। अब नेक्स्ट क्लास के अंदर हम लोग स्टार्ट करेंगे हमारी यूनिट टू यानी कि मनी एंड बैंकिंग। मनी छोटू सा चैप्टर है जिसे हम वन शॉट के अंदर कवर करेंगे, एंड देन हम लोग स्टार्ट करेंगे हमारी दूसरी बुक यानी कि इंडियन इकोनॉमिक डेवलपमेंट। तो लेक्चर अच्छा लगा तो लाइक कर देना, अपने सारे फ्रेंड्स के साथ में शेयर करना। I will see you in next class. Lots of love, bye bye.